अभिनंदन है आप सभी का हमारे यूट्यूब चेनल फिल्मी पंडित में और आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा इंडिया के फेमस एक्टर दिलीब कुमार जी और उनसे जुड़े हुए फिलिम फेर अवार्ड्स के बारे में एपरिशित तत थे दिलीब कुमार पहले मेल एक्टर थे जिन्होंने बैस्ट एक्टर मेल के लिए पहला फिलिम फेर अवार्ड 1954 में दाग मूवी के लिए जीता था दिलीब कुमार पहले ऐसे एक्टर थे जिन्होंने तीन लगतार वर्षों तक बैस्ट एक्टर का फिल्म फेर अवार्ड जीता था 1956, 57 और 58 में अपनी मूवी आजाद, देवदास और नया दोर के लिए ये पहले ऐसे एक्टर बने जिन्होंने फिल्म फेर के बैस्ट एक्टर के आठ अवार्ड जीते 1993 में इन्हें Lifetime Achievement का फिल्म फेर अवार्ड मिला और अब अन्त में आप सभी के लिए फिल्मी पंडित जी की तरफ से लभाव दिलीप कुमार जी के पास Best Actor के आठ फिल्म फेर अवार्ड जो सबसे जादा हैं और इसके बाद शारुक खान ने भी फिल्म फेर के आठ अवार्ड जीते हैं Best Actor के Indian Movies के ऐसे ही ये Non Facts जानने के लिए देखते रहिए हमारा YouTube चैनल फिल्मी पंडित आप सभी हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं हमारी इंस्टा आइडी है फिल्मी पंडित जी आप सभी का दिन मंगल में हो